दोस्त एक साए की मानिंद है और जब तक इंसान रोशनी में रहे साया इनका साथ देती है, और जब वो रोशनी से तारीक अंधेरे में आ जाता है साया उनका साथ छोड़ देती है। दोस्त को कमल के फूल की तरह होना चाहिए जो जौहड़ के सूखने पर इसी में मिल जाता है, ना कि खुशनुमा परिंदे की तरह जो जौहड़ के खुश होने पर उड़कर कहीं और चला जाता है। अगर आप अच्छी और मीठी गुफ्तगू नहीं जानती तो चुप रहना जानिए, क्योंकि चुप रहना भी इतना ही बड़ा काम है जितना कि बोलना। रेत के ज़र्रों को हवाएं उड़ाती फिरती है, मगर रेत के ज़रिए जब मिलकर पहाड़ बन जाएं तो कोई तूफान भी इनको हिलाने में कामयाब नहीं होता। अदम इत्मीनान दरअसल अदम कनात की कीमत है जो हर इस शख्स को भुगतनी पड़ती है जो अल्लाह ताला की तकसीम अता पर राज़ी ना हो। खुद को संवारने और अपनी ज़िंदगी बेहतर बनाने में इस कदर मगन हो जाओ कि दूसरों पर तनकीद के लिए आपके पास वक्त ना हो। जो शख्स सोना चांदी के बर्तनों में खाना खाता है, अल्लाह ताला इसके पेट को जहन्नुम की आग से भर देता है। दोस्ती करने के लिए खूबसूरत चेहरे मत ढूंढो, अक्सर खूबसूरत चेहरे वाले दिल के काले होते हैं। इस दुनिया में कोई गुरूब आखिरी नहीं, हर गुरूब के लिए एक नया तुलू मुकद्दर है। बशर्तीका आदमी अपनी शाम को वापस सुबह में तब्दील करने का हौसला रखता हो। ये दुनिया की ज़िंदगी कुछ भी नहीं मगर एक खेल और बहलावा। दरअसल ज़िंदगी का असल घर तो दारे आखिरत है। काश ये लोग जानते। खूब जान लो, दुनिया की ज़िंदगी इसके सिवा कुछ भी नहीं कि एक खेल, दिल लगी और ज़ाहिरी नमूद नुमाइश और तुम्हारा एक दूसरे पर फ़ख्र जताना और मालो औलाद में एक दूसरे से बढ़ जान।
खौफज़दा से मशवरा मत लो, ख्वाह उसकी खैर ख्वाही पर तुम्हें कितना ही एतबार क्यों न हो। किसी काम में मसरूफ़ आदमी से मशवरा मत लो, ख्वाह वो कितना ही अक्लमंद हो। भूखे से मशवरा मत लो, ख्वाह वो कितना ही समझदार हो। आलिम इस कौम का तबीब है और माल इस कौम की बीमारी। अगर तबीब ही बीमारी मोल ले तो फिर इलाज कौन करेगा? ज़िंदगी गुजारने के दो उसूल हैं। सब्र शुक्र हकीकी सब्र है कि गुनाह ना करे, और हकीकी शुक्र ये है कि किसी नेमत का अपने आप को हकदार ना समझे। जो इंसान रोटी खाने से पहले अल्लाह का शुक्र अदा करता है और रोटी खाने के बाद अल्लाह का शुक्र अदा करता है, तो समझ जाओ अल्लाह उसे क़यामत के रोज़ अपना दीदार कराएगा। मोहब्बत रूह का गुलाब है, अगर ये मुरझाएं तो ज़िंदगी में कशिश नहीं रहती। हिकमत एक दरख्त है जो दिल से उगता है और ज़बान पर फल देता है। याद रखो, जिस दरख्त की लकड़ी नरम होती है इस पर शाखें ज़्यादा निकलती हैं। बस नरम तबीयत और नरम खू हो जाओ ताकि तुम्हारे दोस्त ज़्यादा बन सकें।